नमस्कार मेरा नाम पंकच कुमार भारती है और आप देखना सुरू कर चुके हैं जी जी एन एक साच आज मैं बरावली बिधान सभा छेत्र के बैकुंटपूर और टावा गाओं के बीच जो गंडक नहर है वहाँ पे उपस्तित हों यहाँ पे देखिए ये गंडक नदी जो है ये टूट कर ये जो पानी था इस बाध के उपर से बह रहा था और आज जो है ये बाध टूट करक अरे बाबुरे डूब जाएगा बाबुरे ये टूट गया है और टूट के देखिए बच्चों को मस्ती सूझ रही है ये देखिए कैसे ये कटाव की है ये नदी और ये पानी जो है पूरा इधर गाओं में खेत खलियानों में ये धान का पूरा फसल था ये सारा डूब और कहीं पर ये पानी जो है ये नदी का पानी फसल को ले डूबा है ये फसल के जो ये पानी है पानी के चलते कितना फसल जो है नुकसान हुआ है फसलों का यहाँ पर ग्रामीड बच्चे है गाओं के लोग भी यहाँ पर उपस्तित है बाबु तुम लोग थोड़ा यार स जैसा यहां के लोग बता रहा है भया क्या नाम है अपका प्रिंस कुमार सिंग यहां पर किसी जोन परती नहीं दी का दावरा हुए अभी तक कोई आया था अब बीच में कहीं आये होंगे तो पाता ना और परसासन आया था तो देखे तो गारी उदर लागा था उनको परसास अब लोग से नहीं कहें मतलब हमानी चला कि कुछ को के और फिर चले गए आप टूटा है बांधी यह रात में दो बजे के बाद वास फुटा है यह पुरा नादी उफान के था हाँ हाँ पूरा बान के उपर से पानी बाहा रहा था जो अच्छा इसमें कोई तो नहीं आप नहीं देखने के लिए अभी आप हम नहीं देखने के लिए अभी आप देखने के लिए जी चलिए यहां पर और लोगों से बात करेंगा उधर एब और बजार पका वहां एसा ही कटाव कर रहा है। यह पानी आप लोग फैत्म चला गया है कि पीछान दो बीगा देखे रहा है यह सब फोसल जो है यह सार नुक्षानी पानी को वजह से हुए लुगा है कितना खेत था यह दोनों बीगा पाध खेत का जो है यह सब पीछे जो दिख रहा है हाँ आचा गाहों में भी पानी गया है गाहों में तो अभी आता है यह कैसे बोलेंगे अच्छा गहर बचा हुआ है